Hello everyone and welcome to onlyias. इस डिस्कशन को हम आगे प्रोसीड करें और हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में हम एक डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन लें, उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन उन लोगों के लिए जो कि इस प्लेटफॉर्म पर नए हैं। आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत सारे यूजफुल कंटेंट ऑलरेडी इस यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप इसके प्लेलिस्ट पर जाके और भी चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हो, but on a regular basis आपको सबसे पहले एडिटोरियल डिस्कशन मिलता है सवेरे सवेरे। एग्जाम पर्सपेक्टिव से जितने भी न्यूज़पेपर इंपॉर्टेंट हैं उन सभी आर्टिकल्स को हम डिटेल्ड एनालिसिस के फॉर्म में आपके साथ डिस्कस करते हैं। इसी तरीके से शाम में आपको प्रीलिम्स बूस्टर मिलता है। प्रीलिम्स बूस्टर सभी प्रीलिम्स ओरिएंटेड करंट अफेयर्स को कवर करता है और इन the mid, मतलब कि दोपहर और शाम के बीच में और भी वीडियोस अपडेट होते हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए डायरेक्टली लिंक्ड हैं और इंपॉर्टेंट हैं। अगर इन सभी वीडियोस की आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको हमारे Telegram channel only I A S nothing else को ज्वाइन करना पड़ेगा। वहाँ पर आप उन चीज़ों को डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पर आपको करंट अफेयर्स की monthly magazine, quick current affair revision friendly material भी मिल जाते हैं और भी बहुत सारे रिक्विजिट मटेरियल्स वहाँ पर आपको मिल जाते हैं। At the same time onlyias dot com का एक डाउनलोड सेक्शन है, वहाँ से भी आप जाके उन चीज़ों को डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा कुछ पेड इनिशिएटिव्स भी हैं, पेड प्रोग्राम्स हैं, जैसे कि अगर टेस्ट सीरीज़ के लिए अगर आप सर्च कर रहे हो प्रीलिम्स मेंस तो आप D P P dot onlyias dot in पर जाके विजिट कर सकते हो। अगर आपको कोई वीडियो कोर्स या फिर full length foundation course kind of कुछ चाहिए तो आप video dot onlyias dot in पर जाके विजिट कर सकते हो। तो बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। विदाउट डिलेइंग it further चलिए लेक्चर की शुरुआत करते हैं।
तो hi again, this is Jagriti and हम कर रहे हैं ancient History. तो अभी हमने लास्ट जो लेक्चर था उसमें देखा था कि कंस्ट्रक्शन ऑफ हिस्ट्री कैसे हुआ है, हिस्ट्री के क्या-क्या सोर्सेस हैं और एक प्री हिस्टोरिक पीरियड का हमने ओवरव्यू लिया। तो आज से हम स्टार्ट करेंगे चैल्कोलिथिक पीरियड, जहाँ से हमें प्रॉपर एविडेंसेस मिलने शुरू हो जाते हैं। चैल्कोलिथिक पीरियड में वैसे तो बहुत सारे सिविलाइजेशंस हैं। अ, इंडिया की बात करूँ तो आहर सिविलाइजेशन, मालवा सिविलाइजेशन, लेकिन जो सबसे एडवांस है, जो सबसे हिस्टोरिकली इंपॉर्टेंट है, वो है Indus Valley Civilization और हड़प्पन सिविलाइजेशन। तो आज हम इसी के लिए पढ़ाई करेंगे और प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। हर कभी एक ना एक क्वेश्चन आ जाता है, तो इसको डिटेल में ज़रूर पढ़िए और फैक्चुअल चीज़ें ही पूछी जाती हैं, बेसिक चीज़ें ही पूछी जाती हैं। तो स्टार्ट करते हैं। हड़प्पन सिविलाइजेशन जब ये डिस्कवर हुआ था 1921 में, दयाराम साहनी जी ने इसे डिस्कवर किया था। तो कुछ साइट्स मिले थे और वो रिवर इंडस के आसपास थे, तो इसका नाम पड़ गया Indus Valley Civilization. लेकिन जब और भी साइट्स बाद में डिस्कवर हुए, वो इंडस रिवर के काफ़ी दूर थे, तो इसका नाम चेंज किया गया और एक रीजन जो है वहाँ का हड़प्पा, उसके नाम पे इसका नाम पड़ा हड़प्पन सिविलाइजेशन। और इसका जो ऑफिशियल नेम है अब वो हड़प्पन सिविलाइजेशन ही है। हालांकि कोलोक्वियली इसको Indus Valley Civilization भी बोल सकते हैं। तो इसके कुछ कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशंस भी हैं, जैसे कि इजिप्ट में और मेसोपोटामिया इन ईरान। तो ये कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशंस भी थे, लेकिन Indus Valley Civilization ज़्यादा एडवांस था, एरिया में ज़्यादा बड़ा था और इसके जो एविडेंसेस हमें मिलते हैं वो आज ज़्यादा रेलेवेंट हैं। तो पहले तो साइट्स की बात कर लूँ कि Indus Valley Civilization में कौन-कौन सी साइट्स इंपॉर्टेंट हैं। देखिए, नदर्न मोस्ट साइट जो है वो मंदा है जो जम्मू कश्मीर में पड़ती है। सदर्न मोस्ट साइट दैमाबाद है जो महाराष्ट्र में है। ईस्टर्न मोस्ट साइट आलमगीरपुर है जो कि उत्तर प्रदेश में है। और जो वेस्टर्न मोस्ट साइट है वो सुक्ता गैंदौर है जो कि पाकिस्तान ईरान के बॉर्डर में है। तो ये एक ब्रॉड आउटलाइन है पूरे रीजन की, Indus Valley Civilization की। साइट्स, अभी एक छोटा सा मैप आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, इनकी लोकेशन, इनके नाम इंपॉर्टेंट हैं। प्रीलिम्स 2019 में क्वेश्चन ऑलरेडी आया हुआ है इन साइट्स को लेकर के। तो आप एक काम करेंगे कि आप NCERT class 11th ancient history R S Sharma जो ओल्ड वाली है उसमें मैप दिया हुआ है, आप जा करके उस मैप को देखिए, उसमें साइट्स को आइडेंटिफाई कीजिए और जो ये पीपीटीज़ हैं इनमें भी आगे कुछ मैप्स आएंगे, उन मैप में जाकर के आप ऐड कर लीजिए और इससे आपको एक आइडिया भी लग जाएगा और प्रीलिम्स में एक आधी क्वेश्चन यदि आता है तो आप उसको ईजिली कर पाएंगे। तो हम स्टार्ट करेंगे जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है उसके इंपॉर्टेंट फीचर्स के साथ। इनके कुछ इंपॉर्टेंट बेसिक फीचर्स, ये फीचर्स जो है आपको मेंस पॉइंट ऑफ व्यू और प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू दोनों से इंपॉर्टेंट हैं। कई बार इनका रेलेवेंस पूछ लिया जाता है अगर मेंस में है, और अगर प्री है तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा जो कि हम लास्ट में देखेंगे किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। तो first is systematic town planning on the lines of grid system. ये जो Indus Valley Civilization था ये एक अर्बन कल्चर था, प्रॉपर सिटीज़ थे, प्लान्ड सिटीज़ थे। आज हम देखते हैं कि जो कॉलोनीज डेवलप हो रही हैं वो एक ग्रिड की तरह डेवलप होती हैं, जहाँ रेक्टेंगुलर फ्रेम में हाउसेस को डेवलप किया जाता है। उसी स्टाइल में हड़प्पन सिविलाइजेशन की जो साइट्स थी वो डेवलप थी। तो एक अर्बन सेंटर्स थे। और आज अगर देखा जाए तो जो प्लानिंग की जा रही है, Chandigarh is a planned city, तो चंडीगढ़ का भी जो प्लान है वो ग्रिड सिस्टम जैसा ही है। तो वो एक कंटिन्यूइंग फीचर भी आप कह सकते हैं कि एक हड़प्पन सिविलाइजेशन से आज तक एक ये जो एक कंटेक्स्ट है, this is providing us relevance. Second feature, use of burnt bricks in construction. Burnt bricks क्या होता है, वैसे ब्रिक्स मिट्टी के बनते हैं, टॉप लेयर ऑफ सॉइल के। Uh, एक तो हुआ कि उसको एक मोल्ड में डाल करके सुखा दिया, उसका भी यूज़ होता था। मेसोपोटामिया जो सिविलाइजेशन है वहाँ पर एक्चुअली यही वाले यूज़ होते थे, मड ब्रिक्स। और जो बर्न्ट ब्रिक्स होते हैं, इन मड ब्रिक्स को फायर में कुक किया जाता है सो that उनकी जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाए। एडिशनली मड ब्रिक्स पानी के जैसे ही कॉन्टैक्ट में आते हैं वो गल जाते हैं, स्टिकी हो जाते हैं।
और जो बर्न ब्रिक्स हैं वो वाटर को स्टैंड कर सकते हैं, तो ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं। इसीलिए आज हमको जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है उनके जो रिमेन्स मिलते हैं या जो उनके सेंटर्स हैं, स्पेशली अगर आप कभी यूट्यूब पर सर्च करेंगे मोहनजोदाड़ो इन पाकिस्तान नाउ, तो आप देखेंगे कि आपको ब्रिक्स स्पेसिफिकली दिख रहे हैं इतने सालों बाद भी। तो ये बर्न्ट ब्रिक, यही उसका स्पेसिफिक अगर डिफरेंस कहा जाए। और आज भी हम बर्न्ट ब्रिक्स यूज़ करते हैं, स्टाइल रिमेन्स द सेम। तो ये भी एक कंटिन्यूइंग फीचर है from that age. Why I am telling continuing feature, क्योंकि हो सकता है मेंस में इस तरीके का क्वेश्चन आ जाए जहाँ आपसे पूछा जाए कि Indus Valley Civilization की कौन से ऐसे फीचर्स हैं जो आपको आज भी दिखाई देते हैं, या कुछ एक लिंक बिठाइए या कंपेयर करिए, तो इस तरीके से आप कर पाएंगे। इसके बाद underground drainage system. Drainage system मतलब कि पानी निकलने का एक नेटवर्क। क्या होता था, जैसे ग्रिड पैटर्न्स में हाउसेस हैं, एक बहुत अच्छी चीज़ है कि सैनिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट था हड़प्पन सिविलाइजेशन में। तो वहाँ पे हर हाउस का अपना एक वॉशरूम था, टॉयलेट था, जो बर्न ब्रिक से बना हुआ था। पानी जो वहाँ से निकलता था वो service lanes, service drains, drains का नेटवर्क कैसा है, एक घर से पूरा पानी निकलता है, वो सर्विस ड्रेन है जो घर के किनारे किनारे एक छोटी ड्रेन बनी हुई है उसमें जाएगा। और ये सारे ड्रेन्स बर्न ब्रिक्स से लाइंड अप होते थे ताकि वो ड्यूरेबल हों और वो आज तक भी हमें मिल जाते हैं, उनके रिमेन्स मिल जाते हैं। फिर ये जो सर्विस ड्रेन्स हैं ये जा कर के मिलती थी एक बड़ी ड्रेन में, जिसको हम मेन ड्रेन समझ सकते हैं। ये थोड़ा सा अंडरग्राउंड का मतलब ये है कि जो ग्राउंड लेवल है उससे थोड़ा सा नीचे की तरफ था, सो that पानी अच्छे से ड्रेन हो जाए। इनमें ग्रेजुअल स्लोप भी था ताकि पानी कहीं अटके नहीं। ये मैन होल्स होते थे इनको अपकीप के लिए। सैनिटेशन हाइजीन बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है Indus Valley Civilization का। यदि आप देखेंगे तो वो लूज ब्रिक्स से कवर्ड होती थी ड्रेन्स, कहीं कहीं बीच में मैन होल्स बने होते थे उनके मेंटेनेंस के लिए। तो इस तरीके से एक वेल डेवलप्ड ड्रेनेज सिस्टम हमको मिलता है। ये एक यूनिक फीचर है, ये मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन में या इजिप्शियन सिविलाइजेशन में इतना कैरेक्टरिस्टिकली डेवलप नहीं मिलता। इसके अलावा own characteristic pottery, seals and script. देखिए पॉटरी की यदि बात की जाए, अर्बन सेंटर था, बिजनेस एक्टिविटीज होती थी, एग्रीकल्चर वाज क्वाइट डेवलप्ड। तो जब एग्रीकल्चर डेवलप्ड होगा, ग्रेन्स का प्रोडक्शन होगा, मुझे कैसे पता कि एग्रीकल्चर वाज वेल डेवलप्ड, क्योंकि हम आगे पढ़ेंगे ग्रेनरीज मिलते थे। अब ग्रेनरीज तभी होंगे जब आपके पास स्टोर करने लायक ग्रेन हो, तो प्रोडक्शन था। घर में स्टोर करने के लिए पॉटरी चाहिए होती है। जब ग्रेन्स अच्छे खासे क्वांटिटी में हैं तो पॉटरी का क्वालिटी भी इंप्रूव होगा, तो हमको काफ़ी थिन पॉटरी मिल जाता है, डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइंस के मिल जाते हैं। परफोरेटेड पॉटरी मतलब जिसमें छेद हो उस टाइप की भी मिलती है, और शायद।
लिक्विड वगैरह ड्रेन करने के लिए। और बाकी आप देख सकते हैं इसके पिक्चर्स मिल जाएंगे, पॉट्स, ये वाटर कंटेनर्स, ग्रेन कंटेनर्स, ये सारी चीज़ें उस इस एज में मिलती थी बहुत सारी। इवन आज जो म्यूजियम है दिल्ली में, वहाँ पे कुछ रखे भी हुए हैं, so if you have time ever you can visit there. इसके अलावा सील्स, सील्स जो है वो शीथ स्टोन में बनती थी। शीथ स्टोन एक सॉफ्ट स्टोन है, उसको कार्व किया जाता था, उसके ऊपर डिफरेंट डिफरेंट कार्विंग्स बन मिलती थी, जैसे कुछ unicorn, people tree, mostly animal carvings. कहीं कहीं पे हमको एक अननोन स्क्रिप्ट भी मिलता है। कुछ लोग मानते हैं कि ये जो सील्स थी वो एज अ करेंसी यूज़ होती थी, बट जहाँ तक मेरी इंफॉर्मेशन है, they were more use for you know indentation और फॉर मार्किंग, क्योंकि हमारा ट्रेड होता था। We use to trade with Mesopotamia, we means Harappan civilization. Harappan civilization का ट्रेड होता था मेसोपोटामिया से। मेसोपोटामिया में हड़प्पन एरिया की हमको सील्स मिली, वहीं से हमें पता चला कि ट्रेड होता था। तो वो मार्किंग के लिए इसलिए क्योंकि करेंसी होती तो सॉफ्ट स्टोन होना वो टूट जाता है बार बार, तो करेंसी यूजुअली एक ड्यूरेबल चीज़ को ही बनाया जाता है, तो मोस्टली बिलीव किया जाता है कि मार्किंग के लिए यूज़ होती थी। उसके बाद स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट अभी तक डेसिफर नहीं हुई है। ये एक लोगोसिलेबिक स्क्रिप्ट है। लोगोसिलेबिक मतलब जिसमें कुछ पिक्चर्स या ग्राफिक फीचर्स भी थे और वर्ड्स भी थे। देखिए ये प्योरली पिक्टोग्राफिक इसलिए नहीं माना जाता क्योंकि बहुत कम सिंबल्स हैं। पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट में सिंबल्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो डेफिनेटली ये पिक्टोग्राफिक नहीं है। लेकिन जो लोगोसिलेबिक है उसमें सिंबल्स एक्चुअली कम होते हैं, उस हिसाब से इसमें ज़्यादा है, इसलिए मानते हैं कि कुछ मिक्सचर रहा होगा। तो लोगोसिलेबिक, इसके लिए कीवर्ड मैं मेंशन कर दूं, बॉस्ट्रोफिडॉन। मुझे नहीं मालूम इसका एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन क्या है, बट बॉस्ट्रोफिडॉन, आप स्पेलिंग चेक कर लीजिएगा। ये इसकी राइटिंग स्टाइल थी। जब भी हम लिखते हैं, जैसे हम इंग्लिश या हिंदी लिखते हैं, देवनागरी में यदि हिंदी लिखते हैं तो we write it left to right. जब उर्दू लिखी जाती है तो वो राइट टू लेफ्ट लिखी जाती है। इनका बॉस्ट्रोफिडॉन है। ये क्या करते हैं, they will write right to left, I mean left to right, उसके बाद वो फिर वहीं से जहां खत्म हुआ है वहीं से दूसरे साइड चले जाएंगे। इट मीन्स ऐसा लिखा, फिर they return like this, then they do, that is called as boustrophedon, left to right, right to left, left to right, likewise. ये भी कैसे पता चलता है, जहाँ ये स्क्रिप्ट्स मिलती हैं वहाँ पे हमको क्लम्बिंग, आई मीन कंजेशन मिलता है। जैसे उसने लिखना शुरू किया, जैसे हम भी लिखते हैं, फिर स्टार्ट करते हैं फैला फैला करके लिखना, फिर लास्ट में जाके कंजेशन मिलता है। इस तरह का कंजेशन यहाँ दोनों साइड्स पे मिलता है। तो एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये बॉस्ट्रोफिडॉन स्क्रिप्ट होगी, बाकी डेसिफर नहीं हुई है, तो we can not say what exactly information is contained in them.
अब हम डिटेल में पढ़ेंगे इसके डेवलपमेंट को। ये एक अर्बन सेंटर था, तो जब ये डेवलप हुआ होगा धीरे धीरे टेक्नोलॉजी आई होगी। तो we have three phases, early Harappan, mature Harappan and late Harappan. Mature Harappan में urbanisation was at its peak, बड़े बड़े सिटीज इमर्ज होने लगे। Mohenjodaro is an example of mature Harappan. तो ये एक ब्रॉड ओवरव्यू है, आप टाइमलाइंस अपनी uh, इस जो पीपीटी पे स्लाइड है उस पर आप देख सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे डिफरेंट साइट्स की जो हड़प्पन सिविलाइजेशन की हैं और उनमें क्या इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स रही हैं। सबसे पहले हड़प्पा। हड़प्पा रिवर रवि के किनारे है। इसमें हमको ग्रेनरी मिलती है। ग्रेनरीज मतलब ग्रेन स्टोर करने की जगह। जब एग्रीकल्चर प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो आपको उसको सेफली स्टोर करना है। ये अर्बन सेंटर्स हैं, हाईली डेवलप्ड हैं, क्योंकि शायद ऐसा लगता है कि ये एक्सेस ग्रेन्स को स्टोर करते थे और फिर धीरे-धीरे उसको यूज़ करते रहते थे। एक जुडिशियस प्लानिंग थी। इसके अलावा हमको हड़प्पा में मिलता है एक red, red sandstone male torso. उसका हेड नहीं है, uh, सिर्फ uh, यहाँ पर इवन शोल्डर्स केवल हैं, hands are also not there. वो केवल यहाँ से लेकर के टॉर्सो तक का एक uh, हमको स्कल्पचर मिलता है हड़प्पा में। ये इंपॉर्टेंट है कि कौन सी साइट में कौन से इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, कहीं मैपिंग मैच करने के लिए आ सकता है या मल्टीपल चॉइस में आ सकता है। इसके अलावा हमको स्टोन के कुछ सिंबल्स मिलते हैं that that look like lingam and yoni. ये हो सकता है क्योंकि अथर्ववेद ऑल्सो राइट्स कि लिंगम एंड योनि की जो वर्शिप है वो प्री हड़प प्री वैदिक पीरियड में थी, तो मे बी वो हड़प्पन पीरियड में शुरू हुई हो। और क्योंकि हमें मिलते भी हैं ये स्ट्रक्चर्स और कोई बहुत ही कंक्रीट एविडेंस नहीं है ये कहने के लिए कि क्या वो ऑब्जेक्ट्स ऑफ वर्शिप थे, क्योंकि हमें स्क्रिप्ट नहीं मालूम, बट ये स्ट्रक्चर्स मिलते हैं। हमको पेंटेड पॉटरी मिलती है, जो पॉट्स हैं उनके ऊपर कुछ फिगर्स, कुछ लीफ जैसा फिगर्स, कुछ ज्योमेट्रिक पैटर्न्स, इस तरीके की चीज़ें वहाँ देखी गई हैं। मदर गॉडेस, मदर गॉडेस इसलिए बिकॉज जो एक वो आई स्कल्पचर ही है, एक रफ मेड स्कल्पचर है, उसमें आप देखेंगे तो उसके जो फर्टिलिटी पे ज़्यादा फोकस दिया गया है। The body has very prominent portions to showcase कि उसकी फर्टिलिटी का feature, to showcase motherly feature. उसके अलावा डाइस मिलता है। डाइस मिलने से क्या हमें मत, uh, समझ में आता है कि एंटरटेनमेंट के लिए जो गेम्स हैं वो डेवलप हो गए थे। वंस अगेन यदि मेंस में क्वेश्चन आए कि आप इसको रेलेवेंट करिए या आज की डेट में कितना रेलेवेंट है Indus Valley का आर्ट एंड आर्किटेक्चर, तो आप लिख सकते हैं कि डाइस हमको हड़प्पा में मिला, आज भी dice is a prominent feature of many games और many activities. Coming next, Mohenjodaro. Mohenjodaro R D Banerjee ने 1922 में, अच्छा Harappa was discovered by Sahni, mister Sahni 1921। Mohenjodaro R D Banerjee 1922। आपको याद रखने की ज़रूर, ज़रूरत UPSC के हिसाब से नहीं है कि किसने कब डिस्कवरी की। हालांकि जो स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम्स होते हैं या कुछ दूसरे जो एग्ज़ाम होते हैं जहां फैक्चुअल नॉलेज ज़्यादा चेक होती है, वहां के लिए आपको ये डिटेल्स ज़रूरी पड़ सकती हैं। तो आप अकॉर्डिंगली आप जिसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखिए, टॉपिक वाइज देखिए, आप समझ जाएंगे कितनी डिटेल, कितने फैक्ट्स आपको याद रखना है। मोहनजोदाड़ो पे वापस आते हैं। ये Indus Valley Civilization की सबसे बड़ी साइट है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स जो हमें मिलते हैं, ग्रेट ग्रैनरी। ग्रेट ग्रैनरी इसलिए कि it is the largest granary जो हमको सिविलाइजेशनल एरियाज में मिलती है। Great bath, great bath actually एक बर्न्ट ब्रिक से लाइंड एक बड़ा सा स्विमिंग पूल टाइप स्ट्रक्चर है, उसमें ड्रेनेज की भी फैसिलिटी थी। ऐसा मानते, अच्छा उसके आसपास अगर आप उसका फोटो या वीडियो देखेंगे तो आप पाएंगे छोटे-छोटे रूम्स भी बने हुए हैं। तो वो क्या शो करता है कि वहाँ पे कुछ रिचुअल एक्टिविटीज़ होती होंगी, कुछ लोग किसी पर्टिकुलर ओकेशन पे आकर के वहाँ पे रिचुअल बात लेते होंगे, इस तरीके का कुछ रहा होगा। इसका भी रेलेवेंस देखिए, आज भी रिचुअल बात इंपॉर्टेंट है। अ, कई जगहों, कई जो ओकेशंस हैं जैसे छठ पूजा, छठ पूजा में एक रिचुअल बात का इंपॉर्टेंस है। तो, अ, ग्रेट बाथ वहाँ पर था। पशुपति सील, वहाँ पर एक सील मिलती है जिसमें we find a person who is sitting in a yogic position. मैं जब कभी भी ये वर्ड्स बोलूँ तो आप प्लीज़, अगर आपके पास मोबाइल फ़ोन है, अगर आप इसको लैपटॉप पे देख रहे हैं तो एक बार जा कर के सर्च करिए पशुपति सील और उसका स्ट्रक्चर देखिए, सो that आपको ज़्यादा लंबे समय तक याद रह सके। चीज़ें बहुत फैक्चुअल हैं, आपको ऐसे क्रिएटिवली अपने माइंड में इनपुट्स देने पड़ेंगे। तो पशुपति सील में एक व्यक्ति हमको बैठा हुआ दिखता है in a yogic position. Yogic position मतलब ऐसा लगता है पद्मासन है और वो इस तरह से हैंड्स का जेस्चर किया हुआ है। उसके हॉर्न्स हैं, horns on head. So horns on head and a few animals are also sitting. उसके जो नीचे है वहाँ पे कुछ एनिमल्स हैं। तो which animals? Elephant, tiger and rhino. इसीलिए जो नाम है पशुपति, अ, पशु मीन्स एनिमल एंड पति जनरली वो जो लिंग्विस्टिक वो है वहाँ पे मानते हैं कि, अ, god, I mean, uh, as per my understanding of linguistics, uh, तो उसका वैसा मीनिंग है कि animal god, something like that. अ, ये इसको प्रोटो शिवा बोलते थे मैक्स मुलर कि शायद, and today I think Pashupati is a temple also in Nepal. तो उस तरह का एक सील मिलता है मोहनजोदाड़ो में। इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट, अ, जो स्कल्पचर है वो है ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल का। ये एक, अ, आई, Exact details again I can't recall, but I think twelve से फोर्टीन इंचेस का एक ब्रॉन्ज का स्कल्पचर है। लॉस्ट वैक्स टेक्निक से बना था। ये टेक्निक आज भी यूज़ होती है और uh, वो एक डांसिंग पॉस्चर में है। She is keeping her hand on her waist, she has bangles on her hand and she is wearing some jewellery on her waist and I think her head gear और something like that. You please see the picture. वो ये दिखाता है कि उस टाइम पे ज्वेलरी पहनने का जो कल्चर था, जो फैशन था, वो डेवलप हो गया था। तो this was Mohenjodaro. Coming next, Chanhudaro. ये साइट्स आप याद रखिए, ये मैचिंग के लिए आ सकती हैं, इंपॉर्टेंट फीचर्स याद करिए और प्लीज़ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिए ताकि आपको मालूम हो कि आपको कितने फैक्ट्स याद रखने हैं। मूविंग ऑन, चानूदारो की डिस्कवरी 1931 में हुई थी, जो एन जी मजुमदार ने की थी। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फीचर है बीड मेकिंग फैक्ट्री। चानूदारो और लोथल दोनों जगहों पर बीड मेकिंग फैक्ट्री पाई गई। वहाँ पे बीड्स स्टोन के होते थे, कुछ ये जो प्रेशियस स्टोन्स होते थे उनमें, तो उसको बीड मेकिंग कैसे, they used to drill holes into it, तो वो टूल्स हमको वहाँ से मिलते हैं और हमें पता चलता है कि maybe bead making factory was present. इसके अलावा वहाँ पे हमको इंक पॉट मिलता है, lipstick, lipstick as in not the stick that we see but some colourants are, you know, some mineral colours we find, तो जो प्रॉबेबली इसके लिए यूज होते होंगे। देन मेटल वर्कर्स, मतलब मेटल के वर्क्स वहाँ पे या मेटल वर्किंग के टूल्स वहाँ पे मिलते हैं। uh, एक ब्रिक है वहाँ जहाँ पे डॉग का प्रिंट मिलता है, डॉग्स पॉ, आई मीन जो उसका पंजा है उसका एक प्रिंट मिलता है उस पर। तो मे बी या तो वो गीले में चल गया हो, that can be a possibility, या वो रिकॉर्डिंग के लिए रखते थे या उसमें इम्प्रिंट्स लेते थे, we do not know, but we have a brick जिसके ऊपर डॉग के एक पॉ का निशान है। और एक टेराकोटा की बुलक कार्ट है, उस टाइम पे छोटे-छोटे से बुलक कार्ट्स, प्रॉबेबली वो टॉयज होते होंगे, वो हमको मिल जाते थे। तो एक बुलक कार्ट हमको वहाँ पे मिलता है टेराकोटा का बना हुआ। टेराकोटा भी वो कुक्ड क्ले टाइप का क्ले होता है, उसको पका करके बनाते हैं। तो this was Chanhudaro. Chanhudaro is on the banks of river Indus. ये आप याद रख सकते हैं क्योंकि अगर उन्होंने मैचिंग में पूछ लिया तो एटलीस्ट इंपॉर्टेंट साइट्स आपको मालूम होनी चाहिए। अब now we will be coming to other sites. Lothal, Lothal again important है, ये लेट हड़प्पन की साइट मानी जाती है। इसको एस राव ने 1953 में डिस्कवर किया था। ये एक इंपॉर्टेंट नेवल ट्रेड साइट है क्योंकि हमको यहाँ डॉकयार्ड मिलता है। I think I miss something in the previous site.
या मोहनजोदाड़ो में post cremation burial. Post cremation burial में क्या होता है कि हमको ग्रेव्स तो मिलता है, कुछ बरियल स्ट्रक्चर तो मिलता है, उसके अंदर कोई रिमेन्स नहीं है, कोई स्केलेटन नहीं है। इसमें दो चीज़ें मानी जाती हैं, एक तो ये कि या तो क्रिमेशन कर दिया और उसके बाद सिर्फ एक सिंबॉलिक you know memorial type का बनाया, या फिर बॉडी रिकवर नहीं हुई होगी, एनिमल ले गया होगा तो उसको ऑनर करने के लिए एक सिंबॉलिक बरियल किया हो। तो this is post cremation burial. Coming back, Lothal. Lothal पे हमको क्रिमेशन की साइट मिलती है, हमको मालूम पड़ता है कि यहाँ पे क्रिमेशन की प्रैक्टिसेस शुरू हो गई थी। डॉकयार्ड जैसा मैंने कहा, वहाँ राइस की हस्क मिलती है, which means rice was present at that time. Double burial मिलता है जहाँ पे हमको मेल और फीमेल दोनों की रिमेन्स मिलती हैं। ये जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने उन रिमेन्स पे जो टेस्ट किए उससे मालूम पड़ा कि वो मेल की है या फीमेल की बॉडी है, और पाया गया कि एक ही ग्रेव के अंदर दोनों रिमेन्स हमको मिले। कुछ लोगों का मानना है कि वो सती हो सकता था, हालांकि कोई एविडेंसेस नहीं है, क्योंकि कोई एज में डिफरेंस या ऐसा कुछ ओकेशनल नहीं वहाँ पाया गया। तो for the record double burial जहाँ सिर्फ दोनों की हमको साथ में रिमेन्स मिले, उसका रीज़न और anything not known. Again Lothal is near Bhogavo river, तो वो आप ध्यान रखिए। Then again moving on, Dholavira. Dholavira Luni river जो है गुजरात में, वो रन ऑफ कच्छ में ड्रेन होती है, उसके साइड पे है। ये आर बिष्ट ने 1985 में डिस्कवर किया था। यहाँ पर एक बहुत ही यूनिक वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम हमें देखने को मिलता है। एक रिजर्वायर है और इसमें स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज सिस्टम है, मतलब ये जो जितना भी पानी कलेक्ट होता था वो वहाँ पर जा करके स्टोर हो जाता था। धोलावीरा इज द यूजुअली अगर आप पूरी बाकी इनको देखेंगे, आपका जितने भी साइट्स हैं वो दो पार्ट में है, सीटाडेल एंड नॉर्मल जो टाउन है, मतलब वो ग्राउंड पे है और फिर थोड़ा हाइट पर सीटाडेल। धोलावीरा तीन पार्ट में हमें मिलता है, अपर, मिडिल, लोअर। तो तीन डिवाइडेड है, ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है और एक हमको बड़ा सा स्टोन का सर्कल मिलता है Dholavira, which is near Luni river. Now moving on, Surkotada. Surkotada S Joshi ने डिस्कवर किया था 1964 में। ये एक लौती ऐसी साइट है जहाँ हमको हॉर्स के रिमेन्स मिलते हैं। यहाँ पर जो ग्रेव्स हैं उनका ओवल शेप है, यूजुअली रेक्टेंगुलर शेप में मिलता था, but now they are oval in shape in Surkotada which is in Gujarat. वहाँ पे पॉट बरियल है। पॉट बरियल में क्या होता है कि उसकी जो एशेस हैं या जो बॉडीली पार्ट्स हैं उसको एक किसी पॉट में रखा, उस पॉट को बरी कर दिया। तो जब एक्सकेवेशंस हुई तो वहाँ पे पॉट्स निकले, उन पॉट्स में इस तरह के रिमेन्स निकले। तो pot burial is in Surkotada. उसके बाद हम सोल्जर्स का साइन देखते हैं ऑन पॉट्स हर्ड। तो these kind of facts you can remember. Don't run behind each and every you know fact either. Just remember कि वहाँ पे कुछ सोल्जर साइन ऑन पॉट्स हर्ड है।
पॉट बरियल है और हॉर्स के रिमेन्स मिलते हैं। इसके अलावा फिर कलीबंगन, कलीबंगन घग्गर रिवर के साइड में है और ये ए घोष ने डिस्कवर की थी। कलीबंगन जो वर्ड है, Bangan actually comes from the word bangle, तो वहाँ पे बैंगल मेकिंग फैक्ट्री है। वहाँ पे हमको प्लोड फील्ड सरफेस मिलते हैं, इसका मतलब प्रैक्टिस ऑफ प्लोइंग आ गई थी। इवन मल्टीपल क्रॉपिंग के भी एविडेंसेस हैं, एक से ज़्यादा क्रॉप्स के वहाँ पर लाइंस पाए गए थे। इसका मतलब उनको एग्रीकल्चर का बढ़िया नॉलेज था, एडवांस एग्रीकल्चर वहाँ पे शुरू हो चुका था। इसके साथ साथ फायर ऑल्टर्स, फायर ऑल्टर्स मतलब यहाँ पर अग्नि जलाई जाए। Purpose not known, may be religious और may be secular, we can not say, but fire altars वहाँ पे पाए गए। कैमल बोन्स पाई गई। So this was uh, Kalibangan, which is uh, near, which is uh, no, on the banks of river Ghaggar. Now this is a rough schematic diagram of the rivers and uh, कहाँ पे कौन सी साइट है। अब हम इंडिया की बात करते हैं। इंडिया में कौन सी स्टेट्स में कौन सी साइट्स हैं उसका एक ब्रीफ ओवरव्यू। हरियाणा, हरियाणा में इंपॉर्टेंट साइट्स मिलती हैं। बनावली जो कि घग्गर रिवर के किनारे है, वहाँ पे ओवल शेप के सेटलमेंट्स मिलते हैं। अभी तक हम रेक्टेंगुलर, ग्रिड ऐसी बातें कर रहे थे, यहाँ पे ओवल शेप में मिलता है। ड्रेनेज सिस्टम जो कि बाकी साइट्स का एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, वो यहाँ इतना सिस्टमैटिक नहीं है। यहाँ पे बार्ले ग्रेन मिलता है, lapis lazuli, lapis lazuli is a precious stone या सेमी प्रेशियस स्टोन, वो मिलता है यहाँ पे। फायर ऑल्टर्स मिलते हैं। और ये एक लौती ऐसी सिटी है जहाँ रेडियल स्ट्रीट्स हैं। रेडियल स्ट्रीट्स मतलब एक सेंटर में कुछ स्क्वायर है या कोई जगह है और वहाँ से ऐसे रेडियली जिसे लाइंस रेडिएट करती हैं उस तरीके से सिटी सेटअप है, उस तरह से मतलब स्ट्रीट्स बनाई गई हैं। यूजुअली हमने देखा ना वो ग्रिड पैटर्न कि रेक्टेंगुलर ऐसे और ऐसे हाउसेस बने हों, बट यहाँ पर रेडियली बीच में कुछ स्पेस और वहाँ से इस तरह से लाइन बाय लाइन बन गया। तो ये वहाँ का बनावली का एक फीचर हो गया। Then next जो साइट है रखीगढ़ी, जो घग्गर रिवर के किनारे है, ये लार्जेस्ट इंडियन साइट है। लार्जेस्ट Indus Valley की साइट हो गई मोहनजोदाड़ो, वो पाकिस्तान में है, इंडिया में रखीगढ़ी। ग्रेनरी मिलती हैं, सिमेट्री मिलती हैं, ड्रेन्स मिलते हैं और टेराकोटा के ब्रिक्स मिलते हैं। तो nothing very different from what we have studied, just जो अलग अलग फीचर हैं वो आप याद रखिए। इसके अलावा एक और जो साइट है वो है भगवानपुरा। नेक्स्ट स्टेट पे आ जाते हैं पंजाब। पंजाब में एक ही साइट है जो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, रोपड़। रोपड़ सतलज रिवर के किनारे है। वहाँ पे हमको ह्यूमन के ओवल पिट बरियल्स मिलते हैं जिसमें डॉग के रिमेन्स भी हैं, यानी वो एक जो इजिप्शियन प्रैक्टिस थी वो पेट्स के साथ बरी करना, उसके यहाँ पे भी कुछ एविडेंसेस मिल रहे हैं हमको Indus Valley Civilization में भी कि ह्यूमन रिमेन्स के साथ साथ डॉग के रिमेन्स भी वहाँ पर हैं। कॉपर का एक्स मिलता है, क्योंकि हमने कहा चैल्कोलिथिक, चैल्को मीन्स कॉपर, तो कॉपर का एक्स मिलता है। और इंडिपेंडेंट इंडिया में ये पहली साइट थी जिसको एक्सकेवेट किया गया था।
अब नेक्स्ट स्टेट पे आ जाइए, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में यमुना नदी के किनारे आलमगीरपुर है, वहाँ पर एक ब्रोकन कॉपर का ब्लेड मिलता है। ब्रोकन कॉपर ब्लेड, सेरेमिक के आइटम्स मिलते हैं और impression of a cloth, cloth on a trough. Actually cloth की बात की जाए तो Indus Valley Civilization में वूल और कॉटन दोनों मटेरियल यूज हुआ करते थे, तो उसका हमको एक ट्रो पर इंप्रेशन मिल जाता है, उसके निशान मिलते हैं। निशान मतलब बेसिकली पैटर्न्स समझ में आते हैं कि ये किसी कपड़े का पैटर्न रहा होगा। इसके अलावा हमको कॉपर का ब्लेड और सेरेमिक के आइटम्स, सेरेमिक के आइटम्स मतलब वही पॉटरी या उससे रिलेटेड कुछ। फिर दो तीन साइट्स और हैं, मानपुर, बारगांव, हुलस एंड सनौली। साइट्स याद रखिए, फीचर्स जो डिस्कस किए गए हैं I think वो सफिशिएंट होंगे, बाकी जो ये दूसरी साइट्स हैं इनके नाम आपके लिए सफिशिएंट रहेंगे। इसके बाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में प्रवर, प्रवर रिवर के किनारे जो साइट है दैमाबाद, वहाँ पे हमको ब्रॉन्ज की इमेजेस मिलती हैं। कौन सी इमेजेस मिलती हैं? एक चैरियट है, रथ जैसा कुछ है जिसमें एक चैरिटियर बैठा हुआ है, ऑक्स, एलिफेंट, राइनोसोरस, ब्रॉन्ज का rhinoceros, it is very famous. तो इस तरह की ब्रॉन्ज की इमेजेस हमको महाराष्ट्र में दैमापुर में मिल जाती हैं। Now this is actually a map जिसमें इंपॉर्टेंट साइट्स दी हुई हैं, मेजर आईवीसी की साइट्स। आप इन साइट्स को तो देखिए ही, साथ ही जो मैंने बताया एनसीईआरटी और तमिलनाडु, वहाँ पर जाकर के भी वो मैप्स देखिए, उन मैप्स में और इन मैप्स में कंपेयर करिए और जो भी एक्स्ट्रा साइट्स उनको ऐड कर लीजिए। पीपीटी के I guess handouts आपको मिल जाएंगे, तो आप इसको प्रिंट आउट करके देख सकते हैं। अब हम इंपॉर्टेंट फीचर्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे। हमने बात की थी टाउन प्लानिंग एंड स्ट्रक्चर्स की। अर्बन कल्चर था, एडवांस्ड सिटी प्लानिंग थी, रेक्टेंगुलर ग्रिड पैटर्न्स थे, जहाँ रोड्स को, जैसे आप जो साइड में डायग्राम है ऊपर वाले को आप देखिए, जो ऊपर वाले में भी लेफ्ट वाला पोर्शन है, आपको रेक्टेंगुलर सेक्शंस दिखेंगे। तो इस तरीके का डेवलपमेंट था। बर्न्ट मड ब्रिक्स यूज होते थे। अ, मैंने जैसे पहले ही बताया कि इजिप्ट भी मेसोपोटामिया दोनों यूज करते थे, पर ड्राइड ब्रिक्स थे, they were not burnt bricks. और जिप्सम का मोर्टार था। अ, साथ ही उधर इंग्लिश बॉन्ड मेथड एक तरीका होता है ब्रिक्स को अरेंज करने का, वो यूज़ किया करते थे एंड टिल डेट वो यूज़ होता है। ब्रिक्स एक प्रॉपर प्रपोर्शन में थे, उनकी हाइट, विद और जो ब्रेथ होती थी वो एक प्रॉपर प्रपोर्शन में होती थी, यानी मेजरमेंट का सिस्टम वेल डेवलप था। और जिप्सम का mortar as a binding agent. जो सिटीज़ थी वो दो पार्ट्स में डेवलप थी। सीटाडेल जो कि एक रेस्ड प्लेटफॉर्म होता था, उसको अपर सीटाडेल, और एक लोअर टाउन। लोअर टाउन मतलब उसकी हाइट थोड़ी सी कम होगी कंपेयर टू सीटाडेल, वो एक नीचे लेवल पर होगा, उसको बोलते थे लोअर सीटाडेल। अब आप अगर आज से कंपेयर करिए, आप मैं दो नाम बोलूँगी and you just think about them, Raisina Hill, Capitol Hill, ये दोनों सीट हैं गवर्नमेंट्स की basically most important places in respective countries. Even today जो इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं वो आपको हाइट पर मिलेंगी। मैंने रायसीना हिल का नाम लिया, कैपिटल हिल का नाम लिया, और जो नॉर्मल एरियाज हैं, जो नॉर्मली डेवलप्ड हैं, वो आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ मिलेंगे, कंपैरेटिवली वो लोअर स्ट्रक्चर में होंगे। तो ये तब भी था। अपर सिटाडल में इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स होते थे, ग्रेनरी, ग्रेट बाथ, बड़े बड़े क्वार्टर्स जो मे बी वहाँ के जो अथॉरिटीज फिगर्स रहे होंगे वो रहते होंगे। और लोअर सिटाडल में हमको छोटे घर, नॉर्मल बने हुए घर मिलते थे, तो वहाँ पे वर्किंग क्लास क्वार्टर्स रहे होंगे, ऐसा माना जाता है। ज़्यादातर जो बिल्डिंग्स थे उनके अपने खुद के वेल्स होते थे और वेल वेंटिलेटेड बाथरूम्स थे। ये मैंने ऑलरेडी पहले ही डिस्कस कर लिया था कि सैनिटेशन और हाइजीन वहाँ पे इम्पॉर्टेंट था, तो हर घर में एक प्राइवेट वेल और वो ड्रेनेज सिस्टम जो बताया था कि बाथरूम है, फिर बाथरूम से पानी डिस्चार्ज होकर सर्विस लेन, सर्विस लेन से डिस्चार्ज होकर के मेन ड्रेन, और मेन ड्रेन में फिर मैन होल्स और लूज ब्रिक कवर्ड। एक चीज़ है कि यहाँ पे बहुत ही लार्ज मॉन्यूमेंटल स्ट्रक्चर्स नहीं हैं। यदि आप इजिप्ट और मेसोपोटामिया को देखेंगे तो आप आपको बड़े टेम्पल्स मिल जाएंगे, बड़े पैलेस्टियल टाइप ऑफ बिल्डिंग्स मिल जाएंगे। उस तरीके का सिस्टम यहाँ पे हमको नहीं मिला, तो प्रॉबेबली एक एगैलिटेरियन सोशल मेकअप रहा होगा, क्योंकि ऐसा लगता नहीं है कि कुछ मोनार्की थी या कुछ, जैसे आप अगर देखेंगे कि मेसोपोटामिया में एक हेड प्रीस्ट, हेड प्रीस्ट करके वहाँ पे मेसोपोटामियन हिस्ट्री में आपको मिलेगा फिगर, प्रॉबेबली वहाँ पे रिलीजियस कुछ अथॉरिटी रही होगी। इस तरीके का कुछ Indus Valley Civilization के लिए हमको नहीं मिलता, तो maybe egalitarian social makeup was a feature. And advance drainage system I have already discussed. Now we'll move on to agriculture. जैसे मैंने कहा कि एग्रीकल्चर वाज वेल डेवलप्ड। दो तरह के क्रॉप्स मेन थे, वीट एंड बार्ले। इनके एविडेंसेस हमें कैसे मालूम है? जो ग्रेनरीज हैं वहाँ ब्रिक्स थी, ब्रिक्स के बीच में गैप होता है, उन गैप में से कुछ ग्रेन्स मिले, ग्रेन्स की डेटिंग की गई और वो उतनी ही पुरानी पाई गई जितना पुराना ये पीरियड है। तो वीट मिला, बार्ले मिला, राइस हमको लोथल और रंगपुर में ही सिर्फ मिलता है। इसके अलावा हमको डेट्स मिलते हैं, मस्टर्ड that is सरसों, सीसम, सीसामम, कॉटन, कॉटन और वूल दोनों मिलते थे, राई एंड पीज। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं जो उस टाइम पे डेवलप हो गए थे। ये माना जाता है कि कॉटन प्रोड्यूस करने वाले ये वर्ल्ड के पहले लोग थे, फर्स्ट सिविलाइजेशन जिसने कॉटन बनाया, उसको यूज़ किया। और इसीलिए जो ग्रीक्स थे, जब हम उनका स्ट्रक्चर वो लिटरेचर पढ़ते हैं तो इनको सिंडॉन कहते थे because of the word cotton.
इसके अलावा एनिमल्स जो थे, मैंने वही बताया ये कलीबंगन में हमको प्लो के मार्क्स मिलते हैं। तो जो प्लो थे वो ploughing animal drawn wooden plough थे और स्टोन के सिकल्स थे। सिकल मीन्स जो काटने के लिए यूज़ होता है वो स्टोन के बने हुए थे और एनिमल्स के द्वारा ड्रॉ किए हुए वुडन के प्लोज थे। इसके अलावा एग्रीकल्चरली अगर हम कुछ देखें तो हमको गबरबंद और नालाज, मतलब एक ऐसा कैनल टाइप का है, उसको छोटे से डैम से ब्लॉक किया हुआ है, उस तरीके के हमको स्ट्रक्चर्स मिलते हैं। हालांकि ये चैनल इरिगेशन या कैनल इरिगेशन नहीं था क्योंकि वो प्रॉपर एक एविडेंस नहीं है। मे बी वो वाटर को कुछ डाइवर्ट करने का कोई तरीका हो, रोकने का कोई तरीका हो, but so for the record channel और canal irrigation was probably not practised in Harappan civilization. Now sufficient food grain produce होता था, हमने डिस्कस किया था, ग्रेनरीज थे, पॉटरी थे, सीरियल्स जो थे वो टैक्सेस के रूप में पेजेंट्स से लिए भी जाते थे, ग्रेनरी में स्टोर किए जाते थे और वेजेस और इमरजेंसी के लिए भी यूज़ होते थे। यानी सीरियल्स प्रोड्यूस हुए, सीरियल्स को एज अ टैक्स यूज़ किया, सीरियल्स को एज अ सैलरी दिया, दैट इज़ वेजेस दिया, और फिर इमरजेंसी सिचुएशन में उनको हमने uh, बांटा भी। ये जो सिस्टम है ये मेसोपोटामिया में भी हमें मिलता था और ये आप देखिए तो बाद में भी जो हिस्टोरिकल पीरियड हमारे डेवलपमेंट्स रहे हैं, ये फीचर हमको वहाँ पे मिलता है कि grains as a mode of exchange they continued, this was present. इसके अलावा domestication of animals is very important. अभी हमने डिस्कस किया था कि हमको एक डॉग के रिमेन्स मिले हैं uh, एक बरियल में। तो एनिमल्स की अगर बात की जाए तो ox, buffaloes, goat, sheep, pig, dogs, cats, asses and camels were domesticated. Uh, why am I reading out these names is because वो कई बार आपसे पूछ सकते हैं कि uh, following animals were present in the Indus Valley Civilization, फिर वो कुछ कॉम्बिनेशन दे देंगे, तो एक आइडिया तो आपको होना चाहिए कि कौन से थे और कौन से नहीं थे। Rhino was also there. Uh, humped bulls were favoured. Humped bull actually एक uh, हमको सील भी मिलता है जिसमें हम्ड बुल बना हुआ है और it and a person is standing, it seems as if he is worshipping. तो मे बी वो एनिमल वर्शिप रहा हो, can not be said, but we do have seals showing humped bulls, so they were considered important. Horse centred नहीं था, यानी हॉर्स एक इम्पॉर्टेंट एनिमल नहीं था। जैसे आप देखेंगे अभी हम जब आगे बढ़ेंगे अपने इस कोर्स में तो जो वैदिक पीरियड है वहाँ पर हॉर्स बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट। वो हॉर्स ड्रिवन चैरियट्स, वो हॉर्स को लेकर के आना और वो सब, अभी तक हॉर्स इंपॉर्टेंट नहीं है। सुरकोटदा में हमको डेफिनेटली कुछ रिमेन्स मिलते हैं, but we can not say that it was a culture which was centred on horse. So remember that remains found but not horse centred.
Mohenjo-daro, uh, अच्छा, also horses were found in uh, Surkotada, Mohenjo-daro and Lothal. These three places we find the remains. Lion was not known. We do not have lions. Animals, and, uh, elephants and rhinoceros, they were uh, well known. I mean हमने भी डिस्कस किया था कि वो जो पशुपति वाला सील है उसमें भी हमको ये दो एनिमल्स मिले थे। So this is about the domestication of animals. Please remember these facts, they might be useful in your uh, prelims examination. Moving on, we will discuss about technology and craft. जैसे हम बार बार बोल रहे हैं फर्स्ट अर्बनाइजेशन इन, uh, क्योंकि बहुत ही sophisticated town planning, sophisticated drainage, advance economic exchange, क्योंकि लोथल में नेवल ट्रेड भी हो रहा था। ये टेक्नोलॉजी की यदि बात की जाए, देखिए टेक्नोलॉजी इंडिपेंडेंटली डेवलप नहीं होती है। टेक्नोलॉजी और सिविलाइजेशन ये आपस में लिंक्ड हैं। जितना एडवांस सिविलाइजेशन होगा उसको आगे ले जाने में टेक्नोलॉजी का हाथ होता है। जब आपके पास एडवांस टूल्स आ गए, आपने आई मीन जो प्री हिस्टोरिक पीपल थे, जब उन्होंने एडवांस टूल्स को डेवलप किया, उन्होंने जंगल्स को कट डाउन किया, प्लेन लैंड ली, एग्रीकल्चर डेवलप किया, उन टूल्स के जरिए उनका जो प्रॉस्पेरिटी बढ़ी उसी से उन्होंने अपने सिविलाइजेशन को भी बढ़ाया। तो technology and civilization they somewhere they go hand in hand. तो uh, उस टाइम पे स्टोन के साथ साथ वो ब्रॉन्ज से भी काम करने लगे थे, uh, जिसमें कई बार आर्सेनिक और कॉपर भी मिक्स होता था टिन की जगह। You know अगर आप देखेंगे तो टिन और कॉपर उस टाइम पे इजीली अवेलेबल नहीं था। आई थिंक टिन अफगानिस्तान वाले एरिया से आता था और कॉपर की जो एक्सकेवेशन थी, जो आई मीन जो कॉपर बनाने का जो और एक्सप्लोरेशन था वो उतना ईजी नहीं था उनके लिए। तो टिन और कॉपर दोनों ईजिली अवेलेबल नहीं थे, इसलिए ब्रॉन्ज के जो टूल्स हैं वो आप बहुत ज़्यादा एम्पल अमाउंट में नहीं आपको मिलेंगे। Just a few you know few artifacts we will be finding of bronze. But important thing is they knew how to work with stone because वो सील्स बना रहे थे, वो बीड्स बना रहे थे। They knew how to work with you know they knew how to work with stone, they knew how to work with bronze, lost wax technique. So all these techniques were known to them. Important thing is iron was not known to the people. Iron uh, essentially came with Vedic period. Uh, iron, just remember iron and Aryan. So it, you know, you'll be able to correlate ki iron is related to Aryans. It was not present in Chalcolithic period, uh, that is uh, Harappan civilization uh, period. इसके अलावा इंपॉर्टेंट क्राफ्ट, जो उस समय इंपॉर्टेंट क्राफ्ट थे उसमें स्पिनिंग था। हमको स्पिनिंग करने के जो टूल्स हैं, स्पिंडल हॉल्स, ये वहाँ पर हमको मिलते हैं।
और हमको ब्रिक लेइंग, मैं बार बार कह रही हूँ कि ब्रिक लेइंग, वहाँ ब्रिक्स के बहुत स्ट्रक्चर्स थे, तो ब्रिक लेइंग की हमको वहाँ पे आर्ट मिल जाती है, मोल्ड्स हमको देखने को मिलते हैं। बोट मेकिंग, नेवल ट्रेड था, लोथल पे डॉकयार्ड था, तो बोट मेकिंग भी वहाँ पे प्रैक्टिस होती थी। इसके अलावा seal making, terracotta manufacturing, potter's wheel, potter's wheel वही जो हम देखते हैं जहाँ पे पॉटरी बनाई जाती है, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे हमें मिलती थी। इस तरीके का टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट था। गोल्ड स्मिथ्स थे, क्योंकि jewellery, if you get a chance please visit the museum in Delhi, I don't remember the name, वहाँ पे अभी भी वो ज्वेलरी रखी हुई है, uh, वो स्टोन में है और गोल्ड में है, so you can just visit and have a look, और you can also look at the pictures. Bead making, So these were important crafts that were practiced at that time, and they were well aware about the use of wheel. Definitely wheel वहाँ पे proper use में था, potter's wheel में था, और बुलक कार्ट्स भी छोटे-छोटे बनते थे, उनमें व्हील लगा हुआ था, हुआ होता था, तो उनको ये सारे यूजेस अच्छे से वो जानते थे। Uh, these are a few pictures. First वाला एक, uh, I think, uh, urban center का पिक्चर है। थर्ड वाला यदि आप देखें तो वो एक सील है, uh, जहाँ पे यूनिकॉर्न बना हुआ है। Uh, नीचे से देखेंगे तो जो फर्स्ट है लेफ्ट में, that is Pashupati seal. You can see horns on the head, yogic position, and, uh, the second to the left is, uh, bronze dancing girl. उसकी ज्वेलरी आप नोटिस कर सकते हैं, हैंड का पोस्चर देख सकते हैं। उसके बगल में जो है उसको हम बोलते हैं, uh, the bearded man और priest, I think bearded man उसका bearded priest something like that, because of his beard. उसमें आप क्लॉथ को देखिए और क्लॉथ के पैटर्न्स को ऑब्जर्व करिए, इससे पता चलता है कि cloth making was well developed at that time. Further जो स्कल्पचरिंग की प्रैक्टिस है वो भी अच्छे से डेवलप हो गई थी, क्योंकि एक लेवल ऑफ सिमेट्री हम देख सकते हैं स्टोन की वर्किंग में। Uh, जो लास्ट पिक्चर है वो एक पॉटरी की है। पॉटरी पे कुछ ज्योमेट्रिकल स्ट्रक्चर्स हमको दिख रहे हैं, और आप उसके अगर ऊपर का माउथ देखेंगे तो आपको वहाँ पे उसकी, it is a thin pottery, मतलब अगर हम, अ, इस लैंग्वेज में देखें जो थिक पॉटरी होती है, ब्रिटल पॉटरी होती है, that is considered of poor quality. This is a fine quality pottery which is also a marking of the prosperity of that period. So these are the basic pictures. Uh, now we'll move to trade and commerce. Uh, trade was, uh, practiced in that, uh, period. उसका जो सपोर्ट था, देखिए ग्रेनरीज थे, सो ग्रेन का वहाँ पे एक्सचेंज होता था, सील्स थे, uh, maybe they were exchanging seals for something. एक यूनिफॉर्म स्क्रिप्ट थी। अच्छा, regulated weights and measures were found. हमको अभी भी मिलता है कि कुछ, uh, वेट्स, uh, के लिए स्टैंडर्ड स्टोन के स्ट्रक्चर या मेटालिक स्ट्रक्चर्स हमें वहाँ मिलते हैं। And, uh, one peculiar thing is कि वो 8 और 16 के मल्टीपल्स में मिलते हैं, uh, जो उनका वेट है और या जो मेजरमेंट करने का जो स्केल है। तो ये प्रैक्टिस भी एक हो सकता है कंटिन्यूटी रही हो। तो यूनिफॉर्म स्क्रिप्ट, ग्रेनरी, सील्स, ये सब सपोर्ट करते हैं कि एक वेल डेवलप्ड ट्रेड था।
ये इंटर रीजनल और फॉरेन ट्रेड दोनों करते थे। इंटर रीजनल मतलब अपना आपस में कर लिया, जैसे कि बीड मेकिंग फैक्ट्री चानूदारो और लोथल में है तो वहाँ से लेकर के कलीबंगन में बैंगल फैक्ट्री है, तो they were exchanging amongst themselves, they were also exchanging it with other people, I mean abroad. Uh, they were uh, they were having uh, trade with Mesopotamia, they were having जो सुमेरियन टेक्स्ट हैं uh, उस रीजन के, वहाँ पे एक वर्ड मिलता है Meluhha, which is a name which is given to Indus region. ये इंडस रीजन का ही नाम है। और दो हमको ट्रेडिंग स्टेशन के नाम मिलते हैं, दिलमुन जो आज बहरीन में है और माकन जो कि आज माकरान कोस्ट है, ये वो अरेबियन रीजन है। तो इसका मतलब देखिए कि नेवल ट्रेड वेल डेवलप्ड है। अगर टेक्स्ट मेंशन कर रहे हैं तो bulk of trade was also present. Transportation के लिए बुलक कार्ट्स यूज़ होते थे, क्योंकि हमको छोटे छोटे प्रोटोटाइप्स मिले हैं तो डेफिनेटली बड़े प्रोटोटाइप, बड़े जो स्ट्रक्चर्स वो रहे होंगे। और उसके अलावा बोट्स ऑलरेडी थे फॉर नेवल एक्सचेंजेस। और बार्टर सिस्टम था, क्योंकि कोई फिक्स हमको करेंसी टाइप का फिगर नहीं मिलता। जो सील्स भी हैं वो हम, जैसे मैंने कहा सॉफ्ट स्टोन है, ब्रेकिंग उसमें था और लगता है जैसे मार्किंग के लिए ज़्यादा यूज़ होते थे, तो बार्टर था, एक्सचेंज करते थे। अगर इम्पोर्टेंट इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट की बात की जाए तो इम्पोर्ट में gold, silver, copper, tin, jade and steatite. ज़्यादातर चीज़ें यही stones and precious stones, precious minerals ही हैं। Silver came from Afghanistan, tin also came from Afghanistan, rest came from different you know regions. So these were the important articles of import. For export, agricultural products जो ग्रेनरी से जाता था, cotton goods, terracotta figures, beads from Chanhudaro and conch shell. Conch shell means the, uh, these uh, shells that are found on the coast from Lothal. Ivory products, elephant was present, so they were working with ivory also, and copper products. So these were the important items of export. ये आपको मालूम होना चाहिए, ये भी प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। तो आप इस जब भी पीपीटी का हैंडआउट प्रिंट लें तो ये सारी फैक्टर्स को अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। नाउ सोशल ऑर्गेनाइजेशन, देखिए हिरार्किकल हमको वहाँ पे स्ट्रक्चर मिलता है, क्योंकि अर्बन जो हैबिटेशन था वहाँ पे कुछ घर हमको बड़े मिलते हैं, कुछ घर छोटे मिलते हैं। सीटाडल मिलता है, लोअर सीटाडल मिलता है। इसका मतलब there were people who were more important, people who were less important. ऐसा लगता है जैसे मर्चेंट्स, क्योंकि ट्रेड वाज वेल डेवलप्ड, तो merchants must have been important people. Priest, priest because वो ग्रेट बाथ वगैरह दिखते हैं, maybe priest might have been important class of people जो बड़े घरों में रह रहे थे, जो सीटाडल एरिया में रह रहे थे। वो फैशन कॉन्शियस थे, उनके पास डिफरेंट हेयर स्टाइल्स थे। जो बियर्डेड गर्ल है वो कुछ बन टाइप का कुछ बनाई हुई है, जो वो बियर्डेड पीस प्रीस्ट है तो उसके well combed neatly tied hair हैं, जो हेड गियर भी उसने पहना हुआ है।
और कॉस्मेटिक्स यूज़ होता था, सिनाबार की स्टिक्स यूज़ होती थी, कॉलीरियम, कॉलीरियम इज काजल, लिपस्टिक यूज़ होता था, इवन वर्मिलियन भी मिलता है क्योंकि हमको कुछ रेड कलर के प्रोडक्ट्स मिले हैं in the head parting of a few sculptures. तो they were very fashion conscious people. Jewellery was important क्योंकि हमको बहुत सारे स्ट्रक्चर्स में, uh, बहुत सारी ज्वेलरी के फिगर्स देखने को मिलते हैं। There were necklace, armlets, finger rings and अच्छा, both man and women were wearing these jewellery, मतलब हमको दोनों मेल और फीमेल स्कल्पचर्स में ज्वेलरी पहने हुए, अ, दिख जाते हैं। अ, लेकिन कुछ जो, अ, ज्वेलरी है दैट दैट्स लाइक बैंगल्स, अब वो डांसिंग गर्ल ने पहनी हुई हैं, मदर गॉडेस ने पहनी हुई है, गर्डल्स, गर्डल जो है I think it is, uh, for, uh, waist, uh, anklets, earrings, ये, ये सिर्फ हमको विमेन, uh, जो स्कल्पचर्स हैं उसमें देखने को मिलता है। तो this was about, uh, jewellery. Apart from that beads, uh, beads जिससे वो पूरा ज्वेलरी बनाते थे। uh, आप अगर ज्वेलरी का फोटो देखेंगे तो आप देखेंगे कि अलग-अलग शेप की जो बीट्स हैं उसको एक स्ट्रिंग में पिरो करके उन्होंने ज्वेलरी बनाई है। तो ये जो बीट्स हैं वो gold, copper, bronze, carnelian, carnelian is a semi precious stone, quartz, steatite, lapis lazuli, इस तरह के जो, अ, अ, स्टोन्स हुए, मिनरल्स हैं, मेटल्स है, उससे वो बीट्स बनाते थे और इस हिसाब से अपनी ज्वेलरी को डिज़ाइन करते थे। कई बीट्स बहुत ही, अ, ऑर्नामेंटल फिगर्स के तरह भी थी, कुछ तो नॉर्मल, अ, सर्कुलर स्फेरिकल फिगर्स, अ, कुछ सिलेंड्रिकल बीट्स भी मिलती थी और कुछ तो natural patterns as in animal models, animal model जैसे बीट्स भी होते थे। Fishing, hunting and bull fighting were pastimes. Fishing, hunting, because वो कहीं ना कहीं सील्स में कहीं दिख जाता है। बुल फाइटिंग क्योंकि बार बार जो हम्ड बुल है उसका फिगर देखने को मिलता है। तो these kind of activities were their leisure activities. ये एक, uh, कंसेप्चुअल फिगर है कि perhaps this kind of social organisation might have been present. You can see potter's wheel, you can see, uh, women wearing, uh, you know, well developed fabrics. Jewelry can also be seen. So this kind of, um, bricks, you can see brick structure in the figure. तो ऐसा कुछ रहा होगा. This is a conceptual, uh, representation. Uh, moving on, polity. Uh, uniform culture एक देखने को मिलता है। आप डिफरेंट डिफरेंट साइट्स पे यदि देखेंगे तो एक जो pattern of drainage, pattern of development, उसमें कुछ ना कुछ कॉमनैलिटी है। Uh, what does that mean? इसका मतलब है कहीं ना कहीं कोई सेंट्रल अथॉरिटी रही होगी जिसने इस पूरे स्ट्रक्चर को ओवरसी किया होगा। Maybe there could have been a central authority. We do not know for sure because the script has not been deciphered. तो ऑर्गेनाइजिंग फोर्स कैसी थी, आई मीन ऑर्गेनाइज कोई फोर्स थी, स्टैंडिंग आर्मी थी या नहीं थी, इसका कोई क्लियर पिक्चर नहीं है।
Central authority might have been there. Whether they had an army, not known, no clear idea either. See, again, we are making speculations. Central authority, we are saying because uniformity in culture, maybe one authority might have overlooked, uh, you know, the entire developmental process. But for army, we don't even have any kind of evidence. We do not find weapons. We do not find any kind of, you know, uh, uh, battle, uh, remains or anything like that that we can see that there were, uh, you know, कि फाइटिंग हो रही थी, कुछ युद्ध हो रहे थे, ऐसा कुछ हमें देखने को नहीं मिलता। अगेन, uh, जो हड़प्पा में हमको ये एक स्कल्पचर मिलता है बियर्डेड प्रीस्ट का, ये माना जाता है कि जैसे मेसोपोटामिया में हमको मिलता है वो किंग प्रीस्ट है। मेसोपोटामिया में the priest was the ruler, but ऐसा हड़प्पा में नहीं है। पॉसिबली, uh, ये मर्चेंट्स थे जो कि रूल किया करते थे, क्योंकि ट्रेड वाज मोर इम्पॉर्टेंट। आप देखिए, आपको बड़े-बड़े पूजा करने के स्कल्पचर्स नहीं मिल रहे, आपको इलेबोरेट, uh, यू नो, uh, रिलीजियस कुछ प्रोसीजर्स के एविडेंस नहीं मिल रहे, लेकिन ट्रेड के एविडेंसेस वेल एस्टैब्लिश्ड हैं। वो सुमेरियन टेक्स्ट में मेलुहा का होना, बहरीन और वो, uh, दिलमुन, यू नो, दीज नेम्स इनका होना, uh, सील्स का डेवलप होना, ग्रेनरी का डेवलप होना, it means trade was very important. Merchants might have been more important. Priest, as in we do not have any evidence कि priest had ruled Harappa. So what, uh, you can take, uh, you know, take with you is that priest did not rule in Harappa, but they, uh, you know, they did it in Lower Mesopotamia, but not here. And, um, perhaps the merchants were, uh, you know, an important political figure in that period. Now, religious practices. As I said कि, uh, एक सील मिलती है जिसमें Pashupati Mahadev, proto Shiva, Max Muller called him, एक वो सील मिलता है, साइड में दिख भी रहा है नीचे आपको, योगिक पोजीशन में बैठे हुए, सर पे हॉर्न्स हैं और, uh, एलिफेंट, टाइगर, राइनोसरस हैं। There is also a buffalo and, uh, two deers. इस तरह का सील मिला है। वेदर, uh, दे वर्शिप, बिकॉज वर्शिप इसलिए ऐसा लगता है बिकॉज वो बड़ा ही पिक्यूलर तरीके से बनाया हुआ है। तो expert suggest that these kind of, uh, you know, uh, figures were an object of worship. Uh, maybe, maybe not, we do not know the script, so we cannot decipher the reality, but probably this was a figure of religious importance to them. Then prevalence of, uh, phallus worship, that is this lingam and yoni, as we have already discussed that, uh, Rig Veda, I, I would like to correct myself here, I said Atharva Veda, it was Rig Veda that speaks of non-Aryan people, uh, who were worshipping phallus. So maybe that practice had continued from Indus Valley civilization. Uh, please correct yourself as well. It was a, it was a Rig Veda which mentions it and not Atharva Veda. I would like to correct that.
Then chief female deity was mother goddess. Mother goddess, आप फोटो भी देख लेंगे तो आपको दिखेगा कि she has a bulky body showing a fertility you know as the major feature. वो इम्पॉर्टेंट क्यों था? क्योंकि हमें कई सारी कॉपीज मिली और कई सारी जगहों पर मिली, तो perhaps she was this you know deity was an important figure of worship. They also worship fire because fire altars were found. Trees और एनिमल्स भी वर्शिप होते थे क्योंकि सील्स पे मिले हैं, कहीं कहीं इनका इंस्क्रिप्शन मिला है। यूनिकॉर्न मिलता है हमको, हम्ड बुल मिलता है। ट्रीज, ट्रीज एक्चुअली क्या पीपल का ट्री मिलता है एक सील पर। कुछ सील्स हमें ऐसे मिले हैं जहां हमको ये सब चीज़ें मिलती थी। तो these were the objects of worship for these people. Apart from that इनकी जो ज्वेलरी और ड्रेसिंग प्रैक्टिसेस हैं, एम्यूलेट्स पहनना, ये दिखाता है कि शायद ये घोस्ट और इविल फोर्सेस में बिलीव करते थे और उनको दूर रखने के लिए इस तरीके की ज्वेलरी का यूज़ किया करते थे। तो this was about the you know jewellery to you know ward them away. This was an idea about the religious practice of that particular Indus Valley civilization. This remember them क्योंकि ये एज अ फीचर पूछे जा सकते हैं। स्क्रिप्ट, इंडियन सबकॉन्टिनेंट में ये ओल्डेस्ट स्क्रिप्ट है। पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट इसको बोला जा सकता है। मैंने पहले बोला कि इट इज लोगोसिलेबिक। पिक्टोग्राफिक क्या होता है? जहाँ पर सिर्फ पिक्टोरियली रिप्रेजेंटेड हो हर चीज़। हालांकि उसके हिसाब से इसमें अल्फ़ाबेट्स कम हैं, कम अल्फ़ाबेट्स पाए गए। तो pictographic plus logo, I mean syllabic, so it is logosyllabic. And boustrophedon I have already explain, वो राइट टू लेफ्ट और लेफ्ट टू राइट वाला जो सिस्टम है उस तरह का स्क्रिप्ट है। It has not been deciphered, तो you know most of the things जो हमने डिस्कस की हैं ये हमने उन एविडेंसेस से जो स्कल्पचर्स मिलते हैं, जो सील्स मिलती हैं, वहाँ से समझा है। Now we are moving to pottery. Plain pottery is more common. Plain pottery मतलब uh, वही एक uh, बनाया रेड क्ले से, उसको uh, पक, उसको कुक्ड, इट वाज बेक्ड, तो उसके उससे स्ट्रेंथ बढ़ती है, एक यूनिफॉर्म, अच्छा यूनिफॉर्मली स्टर्डी। मैंने कहा, मतलब हमने डिस्कस किया ना, पॉटर्स व्हील का यूज होता था, तो एक यूनिफॉर्मली थिक पॉटरी बनाई जा रही थी, उसको बेक किया जा रहा था जिससे उसमें स्ट्रेंथ होती थी। फिर एक तो हो गई प्लेन पॉटरी जो सीधा उन्होंने लिया, बना दिया, बेक किया, यूज किया। एक होती थी पेंटेड पॉटरी। पेंट कौन से? रेड एंड ब्लैक। तो these are natural, you know naturally भी ये थोड़ा ज़्यादा मिलते हैं, तो we find painted pottery a lot. Red and black common है। रेड कलर यूजुअली वो बैकग्राउंड में करते थे और फिर ग्लॉसी ब्लैक पेंट, उससे वो डिज़ाइंस ऑफ फिगर्स बनाया करते थे। Uh, आप पिक्चर्स में देख सकते हैं कि उन्होंने रेड पे वो, अगर आप सबसे लास्ट में देखेंगे जो थर्ड रो है सेकंड कॉलम, तो उसको देखिए तो वो ऑरेंजिश एक टिंज है वहाँ पे, ऑरेंज कलर का वो पूरा पॉटरी है, उसके ऊपर ब्लैक कलर के फिगर्स आपको दिख रहे हैं। इस तरीके का उनका पॉटरी हुआ करता था।
Usually geometrical figures, trees, birds, animals, इस तरीके की थीम्स कॉमन थी। ज़्यादातर पॉटरीज व्हील मेड थी, उनमें एक यूनिफॉर्मिटी हमको देखने को मिलती थी। इसके अलावा पॉलीक्रोम पॉटरी भी मिलती थी, मतलब एक ही पॉटरी जिसमें एक ही कलर से पूरा काम किया हुआ हो, पॉटरी पे एक ही कलर है, उसमें ज्योमेट्रिकल लाइंस बना देंगे, रेड से, ग्रीन से, ब्लैक से। White and yellow very rare, remember this, you know you will find geometrical patterns in red, black and green, but red and, but, uh, I repeat myself, black, green and red, they were common, but white and yellow were quite rare. So this was all about pottery. These are important figurines that we have. Dancing girl, uh, ये पॉटरी है, ये यूनिकॉर्न का सील है, ये परफोरेटेड जार है ऊपर जिसमें आप छेद देख रहे हैं, ये ड्रेनेज के लिए या कुछ लिक्विड्स को मिक्स करने के लिए यूज होता था। Uh, now again we have come, now we are coming to seals and sealings. हमने बहुत सारे सील्स ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं। uh, एक बार देख लेते हैं। ज़्यादातर स्क्वायर है, स्क्वायर प्लेग मतलब एक स्क्वायर शेप में स्टोन को कार्व किया गया है, two by two square inches, और ज़्यादातर स्टेटाइट से बने हुए थे। सॉफ्ट, सॉफ्ट होता है वो, कार्विंग आसान होती है। सील्स में यूजुअली एनिमल, अच्छा एनिमल तो है, काउ नहीं है। Cow becomes more important in Aryan you know period. इस पीरियड में cow is not very important और ह्यूमन फिगर्स भी आपको नहीं मिलेंगे सील्स पे। Mostly you will find animals, और एक साइड पे कुछ एनिमल का फिगर होगा, दूसरे साइड पे कुछ इंस्क्रिप्शन होगा, और या फिर आपको दोनों साइड्स पे इंस्क्रिप्शंस मिल जाएंगी। तो इस तरीके की सील्स हमको देखने को मिली हैं। इनका यूजुअली तो कमर्शियल पर्पस होता था as a form of identification, for educational purposes, और साथ में एम्यूलेट्स, क्योंकि क्या किया, एक सील बनाया, दोनों साइड होल्स ड्रिल किए, tying with a string, and they would wear it as amulet to ward off the evil spirits और एज अ ज्वेलरी। तो इस तरीके से वो सील्स को यूज़ करते थे। इसके अलावा सील्स, uh, कुछ सील्स ऐसी मिली हैं जहाँ पे स्वास्तिक जैसा सिंबल हमको देखने में मिलता है, not very clear but still very very similar to it. दो तरह की सील्स हैं, square and rectangular. Square are more common. फिर इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट आर्ट के फीचर्स अगर देखें तो bronze casting, lost wax technique और I don't know the pronunciation of the word, cire perdue, something like that, you can check. Lost wax में वही होता है कि एक मोल्ड में डाल करके वो वैक्स का पहले एक मोल्ड बनाते हैं, आई मीन वैक्स में कार्व करते हैं, उसके बाद फिर उसके थ्रू एक मोल्ड बनाते हैं, फिर वैक्स को मेल्ट करके बाहर निकाल देते हैं, फिर उसमें मेटल डालते हैं। If you want you can you know search a video on YouTube, lost wax method, कोई दो तीन मिनट का एनिमेटेड वीडियो आएगा, उसको देख लीजिए और आपको समझ में आ जाएगा। आज भी ये टेक्निक यूज होती है। इसमें ह्यूमन और एनिमल दोनों फिगर्स मिलते हैं। हमको ब्रॉन्ज का राइनो मिलता है, हमको डांसिंग गर्ल मिलती है, वो त्रिभंग डांसिंग पोजीशन में है। त्रिभंग मीन्स उसकी बॉडी तीन जगहों पे मुड़ी हुई है। One at her I mean head, her head is also tilted, her back is tilted and somewhere her hand also. तो एक त्रिभंग का पॉस्चर होता है डांसिंग का, उस पॉस्चर में वो हमको मिलती है।
स्टोन के स्टैचूज की बात की जाए तो बियर्डेड मैन जो हमको मोहनजोदाड़ो में मिला था वो भी स्टेटाइट के बने हुआ है। उसको इंटरप्रेट किया जाता है as a priest because of the way and you know वो एक उसका जो क्लॉथिंग पैटर्न है, the head gear seems like he was and his eyes if you see वो semi closed state as if he is meditating, तो इसलिए कहते हैं कि maybe he would have been a priest. इसके अलावा रेड सैंडस्टोन जो हड़प्पा में हमको मिला है, टेराकोटा के बहुत सारे फिगर्स मिले हैं, डीटी के फिगर्स मिले हैं, टॉयज मिले हैं, बुलक कार्ड्स के प्रोटोटाइप्स मिले हैं। अब डिक्लाइन की अगर बात की जाए, देखिए हम कहते अभी तक हम बात कर रहे थे कि अर्बन कल्चर, अर्बन कल्चर, और जब आप अभी हम आगे बढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि जो आर्यन पीरियड आएगा, अर्ली वैदिक पीरियड, उसमें वापस से अर्बन कल्चर गायब हो जाएगा। तो it means the civilization declined, and first it declined, after that it just faded away. We do not know the exact reason, but uh, definitely there are uh, possibilities that have been you know uh, suggested. एक तो यह है कि सॉइल की फर्टिलिटी डिक्लाइन हुई होगी। क्यों डिक्लाइन हुई होगी? अब अभी हमने डिस्कस किया ब्रिक मेकिंग, ब्रिक्स बहुत बनाते थे, तो टॉप लेयर रिमूव करते गए करते गए, तो वो सॉइल की फर्टिलिटी हो गई कम, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन हो गया कम। Agriculture was the main activity at that you know time. Trade भी जो था वो एग्रीकल्चर के ही आसपास था। तो फिर जब ये सब कम होगा तो धीरे धीरे सिविलाइजेशनल जो कल्चर है वो भी डिक्लाइन होने लगेगा। डिप्रेशन इन लैंड, कोई टेक्टोनिक एक्टिविटी हुई हो जिसने रिवर्स का कोर्स चेंज किया हो, जिसके कारण ये यू नो कोई फ्लड आया हो, इस तरीके का लगता है कि जिससे सिविलाइजेशन डिक्लाइन हुआ हो। आर्यन का इन्वेजन, क्योंकि मोहनजोदाड़ो कहते हैं it is the mound of the dead, maybe there could have been, हालांकि डेटिंग सजेस्ट कि वो जो स्केलेटन्स हैं वो सेम टाइम पीरियड के नहीं हैं, तो again it is a speculation. Trade decline हुआ हो क्योंकि मेसोपोटामिया और इजिप्शियन सिविलाइजेशन डिक्लाइन हुए, ट्रेड डिक्लाइन हुआ, प्रोस्पेरिटी डिक्लाइन हो गई, या फ्लड और अर्थक्वेक, तो anything could have been. Nowadays it is believe कि ecological imbalance could have been the most appropriate reason. कुछ ऐसा हुआ कि entire water you know hydrological characteristic change और tectonic activities took place, something happened because of which the entire civilization declined. So this was all right. So this was our Indus Valley civilization. I have tried to cover important points as per my own approach. बाकी आप ये स्लाइड्स को पढ़ लीजिए और जो रिसोर्सेज मैंने आपको जब स्टार्ट किया था बताए थे उनके साथ इनको सप्लीमेंट करिए। I give you a tip, आप इनको जब प्रिंट आउट करें तो एक साइड ब्लैंक रखिए, uh, उससे क्या होगा, आप जो ब्लैंक साइड है वहाँ पे आप अपने एडिशनल पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं, तो ये आपके कंपाइल नोट्स बन जाएंगे, आपको और कहीं देखना नहीं है। Now we'll just look through quickly a few questions to get an idea. ये सब आए हुए क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ये 2019 का क्वेश्चन है।
Which one of the following is not a Harappan site? Chanhudaro, Kot Diji, Sohgaura and Desalpur. If you have read the maps, if you have a thorough understanding, uh, the answer is Sohgaura. Because जब आप अभी आगे भी पढ़ोगे तो सोहगौरा जो है, uh, वो अशोकन पीरियड में वहाँ पे एक कॉपर का प्लेट मिला, तो अगर आप उससे थोड़ा भी आपको याद रहेगा तो आप कर सकते हो। एंड रेस्ट अदर्स, चानूदारो हमने डिस्कस किया, कोट दिजी, अ, ये पाकिस्तान में है, ये आप देख लेंगे अभी जब भी आप मैप देखेंगे, ये इंपॉर्टेंट साइट है, ज़रूर आएगा। देसलपुर, अ, भी, अ, मैप में मिलेगा, I think it is in Gujarat. तो इस तरीके का, इसीलिए मैंने कहा था कि आप साइट्स को ज़रूर इंपॉर्टेंटली पढ़िए, ऐसे फैक्ट्स पूछे जाते हैं। अ, ये जो क्वेश्चन है, it is which of the following characterizes the people of Indus Valley Civilization. They possess great palaces and temples. No, they did not, because हमने देखा कि कोई टेम्पल नहीं है, तभी तो हमें मालूम नहीं है कि उनका रिलीजन एग्जैक्टली था कैसा। तो सील्स देख करके या सील्स पे जो फिगर्स देख करके हम तो अंदाज़ा लगाते हैं। They worship both male and female deities. Yes, Pashupati, mother goddess, at least इतना याद हमें रहेगा। They employed horse drawn chariots. No, one, एक तो चैरियट का यूज़ ही बहुत ज़्यादा हमको नहीं देखने में, मतलब हमें एविडेंस नहीं मिलता, और जो हैं भी वो यूजुअली बुलक कार्ट्स थे तो वो ज़्यादा यूज़ करते थे। Uh, it was, uh, Aryans who preferably use horse drawn chariots. So the answer is 2 only. These were, this is the explanation. Uh, यहाँ से आप देख लीजिए सोहगौरा अशोकन एरा का कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन मिलता है, uh, प्राकृत में है, ब्रह्मी स्क्रिप्ट में है। कोट दिजी जो पाकिस्तान में है वो हड़प्पन साइट है, वहाँ पे बुल और मदर गॉडेस के स्टैचूज हैं। Chanhudaro we have already discussed. And, uh, Desalpur जो कि गुजरात में है, वहाँ पे भी पॉटरी इंपॉर्टेंट है, टेराकोटा की सील्स मिलती हैं। देखिए अगर आपको बहुत डिटेल में नहीं भी याद है, even if you you know vaguely remember और just names of these places, you will be able to do the question. So this was it, and I think the first question तो वो आपने ऑलरेडी देख ही लिया। Uh, so this was Harappan civilization, important chapter. Uh, do revise it, and, uh, in the next class we will be continuing with the Vedic period, that is the coming of Aryans. Till then, keep studying. Thank you.